नमस्कार दोस्तों, कहानियों की श्रृंखला में आज सुनेंगे नासिरा शर्मा जी की कहानी Alaav. तो आइए सुनते हैं कहानी। काले धुएँ के बादलों और सुरमई हवा की तड़पती लहरों के बीच एक बूढ़ी औरत डगमगाते कदम से एक हाथ में चिराग और दूसरे हाथ की हथेली से उसकी लौ को बुझाने से बचाती हुई अंधेरे में आगे बढ़ रही थी। लौ का पीला प्रकाश उसके फीके झुर्रियों से भरे चेहरे को व्यथा की अनेक रेखाओं में बदल रहा था। बालों की सफ़ेद उलझी लटें धुन की रुई के गोलों की तरह उसके सर को ढके हुए थी, जिन पर मटमैले रंग का फटा दुपट्टा था। जैसे जैसे वह आगे बढ़ रही थी, पीछे अंधेरे में सफ़ेद पुती कब्रों की छवियाँ उभर रही थीं। कब्र ही कब्र, न समाप्त होने वाला सिलसिला। एकाएक तूफानी शोर उठा और धूल की आंधी सूखी पत्तियों के बवंडर के साथ उठी और कविता की आँख खुल गई। गला सूख रहा था, चेहरा पसीने से तर था। वह घबराई सी उठी, धड़कते दिल को संभालने की कोशिश में बेबसी से फफक उठी। हर रात यही सपना, यह औरत कौन है? कब्रिस्तान का मेरे सपने में आना यह कैसा संकेत है? उफ! सुबह सुबह देखा यह सपना उसे सारे दिन बेचैन रखता था। इस सपने का उसे कोई सर पैर नज़र नहीं आता था। उसने इधर अरसे से कोई ऐसी फ़िल्म भी नहीं देखी थी जिसमें कब्रिस्तान का कोई दृश्य रहा हो या फिर कुछ पढ़ा हो जिसमें इस तरह का कोई चरित्र रहा हो। फिर यह दृश्य कहाँ से उसके दिमाग की परत से निकलकर सामने आन खड़ा होता है? लंदन की ज़िंदगी दिल्ली की तरह नहीं थी। शुरू शुरू में उसे बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ा था, लेकिन धीरे धीरे कर सारी बातें उसे सरल लगने लगी थी। दिल्ली छोड़ते हुए उसे बहुत तकलीफ़ हुई थी, मगर उसके पास कोई चारा न था। जगह बदलेगी तो उसकी मानसिक हालत भी बदलेगी और यादों पर धीरे धीरे समय की धूल जमती जाएगी। उसे अपने टूटे दिल का यही उपचार समझ में आया, वह भी इसलिए कि उसे स्कॉलरशिप मिल गई थी और अब वह अपना रिसर्च वर्क आराम से कर सकती है। यहाँ आने के बाद वह अपने को काम में उलझाए रही। लाइब्रेरी, चैप्टर लिखना और सबसे बड़ी बात थी मम्मी और डैडी के दबाव से मुक्त थी कि वह शादी कब कर रही है। उन्हें डर था कि ओपन सोसाइटी में जाकर कहीं वह लिव इन टुगेदर की पद्धति ना अपना ले या फिर किसी विदेशी से ब्याह न रचा ले। उनकी चिंता को वह समझती थी तो भी वह उनकी बातों को सुनकर दुखी हो उठती थी। अब तो वह उन्हें यह कहकर खामोश कर देती थी कि यदि आप लोग मेरी ज़िंदगी में इसी तरह हस्तक्षेप करेंगे तो मैं फ़ोन उठाना बंद कर दूँगी और साल बाद घर भी नहीं लौटूँगी।
उसकी यह धमकी कारगर साबित हुई और अब उनके बीच ऐसी कोई बात नहीं होती थी जो माँ बाप को दुखी करे और उसे झुंझलाहट से भर दे। दिल्ली में फसाद हुए कुछ ही दिन गुजरे थे। दबाव और तनाव के दिन थे। मम्मी व डैडी दिल्ली के हालात से खुश न थे। इसी दौरान कविता को नौकरी मिली और एक अच्छा फ्लैट भी किराए पर मिल गया। दोनों ही बातों ने उसे उकसाया कि मम्मी डैडी कुछ माह आकर उसके पास रह लें और फिर वे तीनों यूरोप घूमेंगे। जब सब कुछ तय हो गया तो लॉकडाउन लग गया और दुनिया का नक्शा ही बदल गया। शांति और सुरक्षा की सारी स्कीमें इस बीमारी ने फेल कर दी, जिसने सारी दुनिया को एक सूत्र में बांध दिया। इंसानी गतिविधियां ठहर सी गईं। महामारी ने कोई भेदभाव नहीं रखा, पूरे विश्व को एक नजर से देखा, लेकिन हर देश ने इस वायरस को अपनी अपनी तरह बरता। कुछ ने देशवासियों को बचाने की भरसक कोशिश की, कुछ ने हाथ पैर डाल दिए। इस वायरस के मुकाबले की उनके पास कोई तैयारी थी न उपचार। जब तक संभलते, होश में आते, तब तक मौतों ने घर खाली करना शुरू कर दिया था, जिसकी चपेट में मम्मी डैडी भी आ गए। वह न जा पाई, न उनके अंतिम दर्शन कर पाई। उनकी शव यात्रा अस्पताल से शमशान घाट तक रही, जहां न उन्हें अपनों का कंधा मिला, न उनकी चिता में उसने अग्नि दी और न कोई रोया। कविता के पुराने घाव के टांके भी इस नए जख्म से खुल गए। जिस इंसान को भुलाने के लिए वह सात समंदर पार आई थी, उसकी यादें अचानक आंसुओं में धुलकर चमक उठी। मम्मी डैडी यदि अपना कठोर निर्णय उस पर जबरदस्ती न लादते तो वह कभी इस विदेश आने की तैयारी में जगह जगह अप्लाई न करती। जिंदगी कुछ और होती और वह उनके पास दिल्ली में रहती, जहां वह नौकरी कर रही थी। सब कुछ बदल कर रख दिया मम्मी डैडी ने मेरे लिए। वह इंसान छूटा और माँ बाप भी। तन्हा रह गई वह, तन्हा, बिल्कुल तन्हा रह गई। समय तेजी से गुजर रहा था। दुनिया ने राहत की सांस लेनी शुरू की तो इंसानों में भी नई ऊर्जा दौड़ पड़ी। जिस तरह अंधेरा छा गया था, उसमें सिर्फ बीते दिन तारों की तरह टिमटिमाते थे, जिसके बीच चांद उगाता था। वह चांद उसमें बेकरारी कुछ इस तरह भर देता जैसे समंदर में ज्वार भाटा उठता है। कभी कभी उसका व्याकुल मन बौरा जाता और कहता कि दीवानी, अब तू आजाद है, जाकर मिला, पुराने नंबर पर फोन मिला, बात कर और एक नई जिंदगी की शुरुआत कर।
क्या पता वह भी भटक रहा हो तन्हा तेरी तरह। फिर वह झिझक जाती अनजाने भय से। फिर पूरे विश्वास से कहती कि वह भला कैसे भूल सकता है मुझे। मेरे अलावा उसकी ज़िंदगी में कोई दाखिल नहीं हुआ होगा। जब तक मेरे दिल में फूल तरोताज़ा हैं, तब तक वह भौरा मेरे पराग पर ही उस रस का स्वाद लेगा जिसे प्यार कहते हैं। मैं शायद बहक रही हूँ। क्या मेरी उम्र इस तरह के प्रेम में डूबने की रह गई है? क्या पता उसके दिल की धड़कनों ने प्यार का वह गीत गुनगुनाना बंद कर दिया हो? जैसे मैंने सख्त चट्टान अपने दिल पर रख ली थी, हर पल उससे दूर भाग रही थी, चलते हुए उससे मिली भी नहीं थी। उसे डर था कि कहीं वह कमज़ोर न पड़ जाए और अपनी चाहत की धुन में डैड को आत्महत्या करने पर मजबूर होना पड़े, जैसा उन्होंने अपने अंतिम फैसले में कहा था। पहले तेरी माँ को गोली मारूँगा, फिर अपने को। जो सामने मेरे यह तमगे सजे हैं, वह पाकिस्तानी युद्ध में जीत कर हासिल किए हैं। दुश्मनों के धर्म वाले को मैं अपनी बेटी का हाथ कैसे दे दूँ? शांत हूँ, मम्मी कहती और ढेरों बर्फ़ डाल विस्की का गिलास उन्हें थमा, प्रताड़ना भरी निगाह से उसे घूरती। बात बढ़ ना जाए, इसलिए वह भी कमरे से बाहर निकल जाती और सोचती कि जन्म लेना अपने बस में होता तो वह कभी एक आर्मी ऑफिसर के घर पैदा न होती। कभी कभी सोचती मानव अधिकार भूलकर किस तरह माँ बाप बच्चों को अपने कब्जे में कर लेते हैं और उसे घुटन भरी कैद में डाल देते हैं। सिर्फ़ इसलिए कि उन्होंने संतानों को बड़ा किया है, उनके लिए तकलीफें सही और कुर्बानी दी। मगर जब वही बच्चे माँ बाप पर विश्वास रख अपने मन की बात कहते हैं तो वे उनका साथ नहीं देते हैं, उनके लिए कुर्बानी नहीं देते हैं, बल्कि समाज जात पात और धर्म की दुहाई देते हैं और औलादों का मानव अधिकार भूल अपना हुक्म चलाते हैं। यह कैसी विडंबना है? अपनी तन्हाई से तंग आकर एक दिन कविता ने हिम्मत करके उसके पुराने मोबाइल पर फोन किया। घंटी जाती रही मगर उठा नहीं। वह बेचैन हो उठी। एक घंटे बाद फिर फोन मिलाया तो उधर से एक अजनबी आवाज़ उभरी। पता चला अब फोन का नंबर किसी और के पास चला गया है। कई तरह की आशंकाओं से मन घिर गया, जिसमें न शक था न ही शिकवा, लेकिन चिंता थी। वह कहाँ होगा? नंबर कैसे बदला? वह ठीक तो होगा ना?
उसी रात उसने दो पंक्ति का पत्र लिख उस लिफाफे को डाक के हवाले किया, मगर जवाब नहीं आया। मुझे दिल्ली जाना चाहिए, उसने मन ही मन तय कर लिया और वीज़ा के लिए अप्लाई कर दिया। उसे वैसे भी जाना ही था। आखिर वह कोठी कब तक पुराने नौकरों के हवाले छोड़ सकती थी? उसे बेचना है या रखना है, या फिर उसको दिल्ली में बसना है और लंदन को बाय बाय करना है, ये सब बातें उससे मुलाकात के बाद ही तय होंगी। इस ख्याल के आते ही उसे अजीब सुकून मिला और खुशी की लहरें अरसे से जमे पानी की सतह पर उठने लगीं, जिसमें पुराने चांद का चेहरा झिलमिला उठा। गुलाबी जाड़े की शुरुआत थी। दिल्ली एयरपोर्ट पर पहुंच उसे पुरानी गंध ने अपने घेरे में ले लिया। उसने गहरी गहरी सांसें भरी। सामान उठाते हुए उसे एयरपोर्ट बहुत सुंदर लगा, पहले से कहीं ज्यादा टिप टॉप। उसने बाहर निकल टैक्सी ली और कोठी की तरफ चल पड़ी। कोठी जैसे जैसे पास आ रही थी, उसे अपना बचपन और किशोर अवस्था याद आ रही थी। दादा दादी के चेहरे और जाने क्या क्या। न चाहने पर भी उसका दिल भर आया। वह अब भावुक नहीं होना चाहती थी। उसने संवेदना के स्तर पर बेशुमार पीड़ा की कलाबाजियां खाई थीं। ये आंसू उसे पीने पड़ेंगे, क्योंकि अब इसकी कोई अहमियत नहीं रह गई है। जो होना था, घटना था, सब गुजर चुका है। अब जो बचा है उसे संवारना है, संजोना है। कोठी के बंद गेट पर टैक्सी ने हॉर्न दिया। दरवाजा खोलने कोई नहीं आया और टैक्सी वाले ने एक के बाद एक हॉर्न दिया तो भागने की आवाज आई और गेट पर खड़ी उस औरत ने कहा, यहाँ कोई नहीं रहता, कोठी बंद पड़ी है। रत्ना, गेट खोलो, कविता ने शीशा नीचे कर कहा। जी आप? हाँ छोटी मेम साहब, ठहरिए, चाबी लाती हूँ। रत्ना चौंकी, फिर बौखलाई सी उल्टे पैरों वापस गई। इस बार बलबीर चाबी लेकर लौटा, गेट का ताला खोलने लगा। टैक्सी अंदर जाकर पोर्टिको में खड़ी हो गई। बलबीर ने तेजी से गेट बंद किया और भागा भागा कोठी का लॉक खोलने लगा। धूल और हब्स का झोंका कविता को छींकने पर मजबूर कर दिया। बलबीर परेशान लहजे में बोला, अगर पता होता तो हम सफाई करके रखते। टैक्सी अभी खड़ी थी। कविता ने सोचा, अगर मैं एक दिन होटल में रह लूं तो मेरे लिए बेहतर होगा। फिर कुछ सोचकर उसने टैक्सी को जाने दिया और लॉन में बना बांस का शेड देखा और उस तरफ बढ़ गई।
सफाई से पहले बलबीर सारे खिड़की दरवाजे खोल दो। संगमरमर की बेंच पर बैठ उसने गहरी सांस भरी। पांच छह औरत मर्द उसे सलाम करते हुए हड़बड़ाए से कोठी के अंदर गए, जिससे साफ जाहिर था कि कमरे महीनों से बंद पड़े हैं। रत्ना पास आकर खड़ी हुई। आप मास्क लगाए थी तो पहचान नहीं पाए। चाय लाएं? अभी नहीं। यह बताओ तुम सब कैसे हो? ठीक हैं, बुरा समय तो गुजर गया। मेम साहब और साहब, इतना कह रत्ना रोने लगी तो कविता का दिल भर आया। कोठी में छाया सन्नाटा, खाली झूला और घास के बीच से उगे बेशुमार जंगली पौधे। बिजली कट चुकी थी। दुख और कठिनाइयों का वृत्तांत बहुत लंबा था, जिसे बहुत कुछ खबरें उसे बताती ही रही थीं। अब उसको दोहराना फिर से कांटों पर चलना था। उसने धीमे से रत्ना से कहा, अपने को संभालो। कविता को दिल्ली आए हफ्ते भर हो गया था, जो घर को संभालने में गुजर गया। बीच बीच में वह उस इंसान से मिलने का सिलसिला भी जोड़ रही थी। इतने दिनों बाद मिलने का तर्क, नहीं मिलने का कारण, खैरियत न जानने की उत्सुकता, कोई फोन, कोई ईमेल, कहीं कुछ नहीं। फिर एकाएक यह बेताबी। उसे घर पता था, वह कितनी बार वहां जा चुकी थी। उसके जहन में रास्ते का नक्शा अंकित था। मसला सिर्फ उस तक पहुंचने का था। अब उसके वजूद की बुनियाद उसके अंदर धंस चुकी थी। पहले जैसी बेकरारी और दीवानगी नहीं बची थी, जो व्याकुल हो दीवाना कर उसकी ओर दौड़ पड़े। हरगिज नहीं, वह लड़का इस घर में कदम नहीं रख सकता। डैड की सामने लगी तस्वीर से जैसे उनकी आवाज फूटी। उसकी गूंज इतने वर्षों बाद भी उसे साफ सुनाई पड़ी। मम्मी को उसकी गरीबी से परेशानी थी, उसकी सूरत से चिढ़ थी, उनके अपने पूर्वाग्रह थे। तूफान गुजर चुका था। उसने ओला बुक की और कोठी से बाहर निकली। टैक्सी एक मामूली से घर के पास जाकर रुक गई। जब वह आगे बढ़ी तो उसने घर के दरवाजे पर ताला पड़ा देखा। निराशा से उसने इधर उधर ताका। दोपहर की धूप तेज थी, सब अपने घरों में थे। अचानक पड़ोस का दरवाजा खुला और एक औरत झोला लेकर बाहर निकली। कविता उसकी तरफ बढ़ी और हाथ के इशारे से पूछने लगी कि यह कब आएंगे? अब क्या आएंगे? वहां जाकर कोई लौटा है? औरत ने माथे की बिंदी ठीक करते हुए कहा, जी।
जो फसाद हुआ था ना, जाफराबाद, शिव विहार, सीलमपुर में, सब उसमें मारे गए। कैसे? कविता के हलक से बड़ी मुश्किल से आवाज़ निकली। आप कौन हैं? उनकी रिश्तेदार? नहीं, मैं शार्पिन की क्लास फेलो रही हूँ। चार पाँच साल से बाहर थी। दिल्ली आई तो सोचा दोस्तों से मिलती जाऊँ। बहुत दुख की बात है, बैठे बिठाए आपस में लड़वा दिया। जान गई, पैसा गया, घर जला, पकड़ धकड़ में बेकसूर पकड़े गए, अपराधी खुले घूमते रहे और गेहूँ के साथ घुन भी पिस गया। उस औरत के अंदर का आक्रोश बाहर फूटने लगा। आप कुछ और बताएँगी? तरल आँखों से कविता ने उस औरत से पूछा। मैं बाज़ार तक जा रही थी। अच्छा तो वह रुकी, फिर बोली, यहाँ गर्मी बहुत है, अंदर चलिए। कहती हुई उस अधेड़ औरत ने भिड़े दरवाजे को धक्का दिया और घर में दाखिल हुई। घर छोटा था मगर साफ़ सुथरा था। अंदर बच्चे पढ़ रहे थे। उसने बैठक में पहुँच कविता को बैठने को कहा। फिर पूछा, कहिए, आपको क्या जानना है? शार्पिन, उसकी बहन की शादी होनी थी। लड़के के घर वह सब सीलमपुर गए हुए थे। एकाएक दंगा शुरू हो गया। मेरा छोटा देवर सुरेश भी साथ गया था। वह भी मारा गया और देवरानी भी। ये दो बच्चे उसी के हैं। इतना कह वह रोने लगी। सब कुछ बर्बाद कर दिया दंगाइयों ने। कहाँ से आए, कहाँ चले गए। कुछ देर वहाँ ठहर कर कविता टूटे दिल से टैक्सी में आकर बैठ गई। उसने भरी आँखों से बंद दरवाजे को देखा, जिस पर ताला झूल रहा था। आँसू के चिटके शीशों में जमीर का हंसता चेहरा उभरा और दूसरे लम्हे खून में तरबतर टपकते आंसुओं को छुपाने के लिए उसने पर्स से गॉगल्स निकालकर लगाया और ड्राइवर से कहा, वापस ले लो। ज़िंदगी का यह तीसरा मोड़ था। यह मोड़ अंधी गली में जाकर खत्म हुआ था, जहाँ आगे जाने का रास्ता गुम था। कविता बिस्तर पर लेटी छत ताक रही थी। गुजरे लम्हे कभी कुतुब मीनार तो कभी लोधी गार्डन तो कभी यूनिवर्सिटी तो कभी ताजमहल की तरफ़ ले जाते, जहाँ वह शार्पिन के साथ घूमती थी। उसे यकीन था कि डैडी और मम्मी खुले दिमाग के लोग हैं, वह इस रिश्ते को स्वीकार कर लेंगे। लेकिन ऐसा हुआ नहीं और धर्म दीवार बन गया। कई स्तरों पर उसका विश्वास टूटा था। फसाद हिंदुस्तान के लिए कोई नई बात नहीं थी, मगर इस बार का फसाद उससे गहरे जुड़ गया था।
ऐसी तबाही! उसने एक के बाद एक वीडियो देखा, लोगों की बेचारगी देखी। न यह छपी बात थी, न कही बात थी। जो हो रहा था वह सब कैमरे में कैद हुआ था। अचानक वह बिस्तर से उठी और टहलने लगी। उसके अंदर उबलता जज्बात का लावा अपना निकास ढूंढ रहा था। टहलते टहलते वह ड्राइंग रूम में गई, बिजली जलाई। सामने डैड की तस्वीर थी। उस तस्वीर के पास पहुंच वह ठहर गई। कुछ पल तस्वीर को देखती रही, फिर धीरे से बोली, डैड, बेशक आप हत्या और आत्महत्या से बच गए, मगर आप जैसों की अलगाववादी सोच ने कितने ही बेकसूरों को तबाह कर दिया। यहाँ तक कि अपनी बेटी के गहरे लगाव को भी इस Alaav में भस्म कर दिया। रात भर की जागी कविता वहीं सोफे पर लेट गई। सुबह के लगभग नींद ने घेरना शुरू किया तो अचानक उसे अपना सपना याद आया और वह कब्रिस्तान। वह हड़बड़ाकर उठ बैठी। वह औरत जो जहन के दरीचे से गायब हो चुकी थी, एकाएक यादों की भूल भुलैया से वारिद हुई। उसे याद आया वह जमीर की दादी थी जिन्होंने उसके माथे का चुंबन लिया था। नींद का खुमार उड़ चुका था। पानी में डूबने का एहसास हुआ जो सर से ऊंचा हो चुका था। तो ये थी कहानी। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर मेरे द्वारा सुनाई हुई Kahaniyan आपको अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें और अपने दोस्तों और परिचितों में शेयर भी करें। बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।